आगरा संजे पेले स्थित सहीद इसमारक पार का रखरकाओ का जिम्मा आगरा बिकास प्रादिकरण के हवाले है आगरा बिकास प्रादिकरण ने इस पार्क में प्रवेस पर लोगों के लिए शुल्क लगाने का एलान किया था लेकिन शेहर की सामाजिक संस्ताओं के हस्तशेप और आपत्ती के वज़े से अब यह फैसला चल गया है यानि कि अब लोगों के लिए राहत की ख़बर है इस पार्क में घुमने के लिए अब लोगों को किशी भी तरह का सुल्ख नहीं चुकाना होगा इसको लेकर हमने लोगों की रायजानी क्या है इस ख़बर में देखिए मैं तू बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि यह जो लोगों ने शहीद इसमारक पार्क में तो कोई सवाली दो कितने सालों से आप यहां आ रहे हैं और मैं यहीं पर जॉप करता हूँ और लंश टाइब में आता हूँ इस तरह देखिए स्वाइब नहीं लगी है तो अच्छी बात है क्योंकि यहां सांस्क्रित कारिकरम होते रहते हैं यहां तो इसलिए चिकटना लगे अच्छी बात है दूसरा यह जाबिरे जी है यहां फिर लोग अख़वर पढ़ने आएं तो फिर आप बिल्कुल भी बंद हो जाएं यहां तो टिकल लगेगा तो फिर कौन आएगा यहां अगरा संजय पहले से सहीद इसमारक पार जिसका रखरकाब आगरा विकास प्राधिकरन करता था और आगरा विकास प्राधिकरन ने कुछ दिनों पहले इस पार्क में लोगों की एंट्री पर सुल्क रखने की बात कही थी तमाम जो शेहर की समाजिक सिविक संस्ता हैं उन्होंने आपती दर्ज की हैं और अब एक और फिर से खासला आया कि इसमें अब टिकेट एंट्री पर नहीं ली जाएगी अब इससे जुड़ा आपको इतिहास बता देते हैं बात अंग्रेजों के जबाने की है और यहां पर देश के आजादी में लड़ाई लड़ रहे जो सुतंतरता सेनानी थे उनको यहां पर यातनाई दी जाती थी और यहीं पर उस वकत जेल हुआ करती थी और उन जेलों में उन्हें यहां पर सुतंतरता सेनानी को कैद करके र यहीं शही इसमारक पार्क की स्थापना की जाएं।